Hello everyone, welcome to all of you. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है let's study India. तो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट कर रहे हैं B.Sc 2nd semester. इसके पहले हमने सिलेबस डिस्कस किया था आप सबके साथ, जिसकी वीडियोस आप सबको मिल चुकी होंगी। अगर आपने नहीं देखा है तो आप एक बार जाके सिलेबस देखिए। आपकी सिलेबस का सबसे पहला जो यूनिट है, उसका सबसे पहला जो टॉपिक है, उसमें आपको पढ़ना है what is the archegoniates. Archegoniates क्या होते हैं, और उसके बाद आपको पढ़ना है इंट्रोडक्शन अबाउट द ब्रायोफाइट्स और उसके जो भी स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं वो चीजें आपको पढ़नी है। तो आज की वीडियो में सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि आर्चिगोनिएट्स होते क्या हैं और वो क्यों इनका नाम आर्चिगोनिएट्स दिया गया, क्यों इनको आर्चिगोनिएट्स कहते हैं, और ब्रायोफाइट्स क्या होते हैं, ब्रायोफाइट्स के जनरल फीचर्स हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ये बहुत ही छोटी सी, बहुत ही प्यारी सी, बहुत इंटरेस्टिंग सी यूनिट होने वाली है। बहुत ज्यादा लेक्चर्स इसमें नहीं लगेंगे। I hope कि 8 से 10 लेक्चर में यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। हम ट्राई करेंगे कि और कम यूनिट, थोड़े लेक्चर्स लंबे हो जाएंगे भले, लेकिन ये 8 से 10 यूनिट में कंप्लीट, 8 से 10 लेक्चर्स में सॉरी कंप्लीट हो जाएगी। तो सबसे पहले ब्रायोफाइट स्टार्ट करने के पहले हम समझते हैं कि प्लांट का जो क्लासिफिकेशन है इसमें ब्रायोफाइट्स है कहाँ। तो सबसे पहले प्लांट जो है उसको जब क्लासिफिकेशन किया गया था तो उसके दो डिफरेंट क्लासिफिकेशन दिए गए थे। एक क्लासिफिकेशन में उनके अंदर जो एम्ब्रियो होता है उसके बनने और ना बनने के हिसाब से क्लासिफिकेशन दिया गया था, और जो सेकेंड क्लासिफिकेशन है इसमें हमने देखा था कि वो क्रिप्टोग्राम्स है या फिर फेनेरोग्राम्स है। क्रिप्टोग्राम्स और फेनेरोग्राम्स का मतलब क्या होता है? क्रिप्टो का मतलब होता है छुपा हुआ, क्रिप्टो का मतलब क्या होता है? छिपा हुआ, और फेनेरो का मतलब क्या हुआ था कि मतलब जो आपको चीजें दिख रही हैं। क्रिप्टोग्राम्स का मतलब होता है कि वो सारे प्लांट जिनके सेक्स ऑर्गन छिपे हुए होते हैं उनको हम लोग रखते हैं क्रिप्टोग्राम्स के अंदर, और फेनेरोग्राम्स में जिनके आपको सेक्स ऑर्गन जो होते हैं वो आपको दिखते हैं, क्लियरली विजिबल होते हैं नेकेड आई से, उनको हम लोग कहते हैं कि ये फेनेरोग्राम्स हैं। ठीक है, तो ये क्लासिफिकेशन का एक तरीका था। तो फिर क्रिप्टोग्राम्स में जो है कि हमने तीन क्लास, क्रिप्टोग्राम्स में हमने तीन डिवीजन देखा। सबसे पहले हमारा किंगडम क्या था? प्लांटी था। उसके बाद उसके सब डिवीजन हमने देखे क्रिप्टोग्राम्स और फेनेरोग्राम्स। अब डिवीजन की बात करें तो डिवीजन जो है क्रिप्टोग्राम्स जो है वो थ्री क्लासेस में डिवाइडेड है। फर्स्ट में क्या है कि आपका थैलोफाइटा है, फर्स्ट में क्या है? थैलोफाइटा है, सेकंड में bryophyta है, थर्ड में जो है टेरिडोफाइटा है। तो थैलोफाइटा में आपके क्या क्या आ जाएंगे? एल्गी आ जाएंगे और फंगस आ जाएंगे। हालांकि जब ये क्लासिफिकेशन दी गई थी तब फंगस जो था वो प्लांट किंगडम का ही पार्ट था, ठीक है, लेकिन बाद में जब और स्टडी हुई तो चार फोर्थ किंगडम क्लासिफिकेशन से जो क्लासिफिकेशन था वो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में शिफ्ट कर गया और फंगस को हमने एक अलग किंगडम में स्टेब्लिश कर दिया, क्योंकि इसके कुछ कैरेक्टर जो था वो प्लांट से बिल्कुल मैच नहीं करता था। इसके जो, अ, सेल वॉल थे वो भी अलग केमिकल कंपाउंड से बने थे, इसके अंदर क्लोरोफिल नहीं था जो कि प्लांट का स्पेशल कैरेक्टर है। तो इन सारी चीजों की वजह से हमने उसको अलग कर दिया। अब थैलोफाइट्स में सिर्फ एल्गी आते हैं। उसके बाद इस हिसाब से क्रिप्टोग्राम्स में थैलोफाइट्स में एल्गा हो गया, उसके बाद ब्रायोफाइट्स हो गया जिसके बारे में हमको पढ़ना है, उसके बाद टेरिडोफाइट्स हो गया, उसके बाद फेनोरोगैम्स में क्या है, स्पर्मेटोफाइटा हो गया। स्पर्मेटोफाइटा का मतलब सीड बियरिंग प्लांट्स, स्पर्मेटोफाइटा का मतलब, स्पर्मेटो का मतलब होता है सीड और फाइटा का मतलब प्लांट, तो सीड बियरिंग प्लांट को हम लोग कहते हैं स्पर्मेटोफाइटा। स्पर्मेटोफाइटा में दो जो है कि हमको क्या देखने को मिलते हैं सब डिवीजन, पहला क्या जिम्नोस्पर्म और लास्ट में क्या एंजियोस्पर्म। तो ये थी कंप्लीट क्लासिफिकेशन ओवरऑल जो कि, जो कि काफी ब्रॉड सेंस में जो क्लासिफिकेशन दी गई थी ये थी। और एक क्लासिफिकेशन क्या था उसमें हमने थैलोफाइटा और एम्ब्रियोफाइटा में डिवाइड किया था। थैलोफाइटा में हमने क्या किया था, जैसे हमने प्लांट को डिवाइड किया था किसमें, प्लांट को हमने डिवाइड किया था थैलोफाइटा और एम्ब्रियोफाइटा में। तो यहाँ पे हमने एल्गी फंगी रख दी थी और बाकी जो सारे मेंबर्स थे वो हमने यहाँ पे सिचुएटेड किए थे, यहाँ पे हमने उसको रखा था। तो ठीक है, ये एक तरह का क्लासिफिकेशन था। तो समझ में क्या आता है कि एल्गी के बाद वाला जो ग्रुप था वो हमको ब्रायोफाइट्स में पढ़ना है। तो कहीं ना कहीं अगर आपको इवोल्यूशनरी के हिसाब से ये सिस्टम सेट किया गया है तो आपको एल्गी से कुछ डेवलप कैरेक्टर, कुछ नए कैरेक्टर आपको ब्रायोफाइट्स में देखने को मिलेंगे। ये हो गया बेसिक सा इंट्रोडक्शन, आपको समझ में आ गया कि क्लासिफिकेशन में जो ब्रायोफाइट्स है वो कहाँ पे था। अब हम चलने वाले हैं ब्रायोफाइट्स को स्टडी करने के लिए। तो सबसे पहली बात क्या होती है, आपने जब भी ब्रायोफाइट्स पढ़ा होगा इलेवेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा, तो आपने पढ़ा था कि ब्रायोफाइट्स क्या होते हैं। इट्स कॉल्ड है amphibians of plant kingdom. It's called क्या, एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम। तो लिख लेते हैं क्या, एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम, ठीक है, एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम। तो why it is called amphibians of plant kingdom? हम लोग जो एनिमल्स में एम्फीबियंस किसे कहते हैं, फ्रॉग को कहते हैं। तो वो सारे जो मेंबर्स होते हैं उनको हम एम्फीबियंस क्यों कहते हैं? Because they can live under the water and under the soil surface. वो जमीन पे भी रह, आ, मतलब कि वो जमीन पे भी रह सकते हैं और सॉइल के अंदर भी रह सकते, मतलब सॉरी वो पानी के अंदर भी रह सकते हैं और जमीन के ऊपर भी रह सकते हैं। तो ये दोनों जगह सर्वाइव कर सकते हैं। उनके पास ऐसे लंग्स और गिल्स दोनों प्रेजेंट होते हैं जिसकी वजह से वो दोनों जगह रिस्पायर कर सकते हैं। उसी तरीके से प्लांट में जो ब्रायोफाइट्स होते हैं इनके पास देखो, इनकी जो कंप्लीट लाइफ साइकिल है ब्रायोफाइट्स की वो क्या करती है, विदाउट वाटर, मतलब कि बिना वाटर में सबमर्ज्ड हुए ये सर्वाइव कर सकते हैं। जैसे नॉर्मल प्लांट को सिर्फ फोटोसिंथेसिस के लिए वाटर चाहिए था, उतना वाटर अगर इनको मिलता तो ये आसानी से सर्वाइव कर सकते हैं। लेकिन इनका जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के समय जिसको हम लोग कहते हैं फर्टिलाइजेशन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट होता है जिसे कहते हैं फर्टिलाइजेशन।
फर्टिलाइजेशन। अब ये जो फर्टिलाइजेशन है इसमें क्या होता है, जो मेल होता है, जैसे फर्टिलाइजेशन में क्या होता है कि जो मेल गैमेट्स होता है फीमेल गैमेट्स के साथ फ्यूज होता है। फ्यूज होने के लिए दोनों का पास पास पहुंचना भी तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन ब्रायोफाइट्स में क्या होता है कि मेल अलग थैलस पे या फिर अलग ब्रांच में बनती है और फीमेल अलग ब्रांच में बनती है। अगर एक प्लांट में भी बनता है तो ब्रांचेस अलग अलग होती है। वो आर्चिगोनियम मतलब कि फीमेल जो है आर्चिगोनियम में बनता है और ये जो एंथ्रीडियम में बनता है। तो मेल गैमेट फीमेल तक पहुंचेगा कैसे? तो मेल गैमेट्स क्या होते हैं ना, ये बाईफ्लैजिलेट होते हैं। मेल गैमेट्स क्या होते हैं? बाई फ्लैजिलेट होते हैं। बायोफ्लैजिलेट होने के कारण क्या होता है कि मेल गैमेट्स जो है वाटर स्विम में स्विम करके हुए जो फीमेल के आर्चिगोनियम तक पहुंचते हैं। तो ये वाटर के स्विमिंग के लिए आर्ची एंथ्रीडियम से जो निकला है आपका एंथ्रीडिया, उसको आर्चिगोनियम में पहुंचने के लिए वाटर की जरूरत पड़ती है। तो बिना वाटर के इनकी लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं हो पाती, इसलिए कहा जाता है कि इनको एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है। तो ये तो ब्रायोफाइट्स की बात हो गई। इसके पहले भी हमको एक चीज पढ़ना था आर्चिगोनिएट्स के बारे में। किसके बारे में? आर्चिगोनिएट्स के बारे में। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका जो है एल्गी जो है वहां पे जो सेक्स ऑर्गन होते हैं उसमें कोई भी आर्चिगोनिया या आर्ची एंथ्रीडियम आर्चिगोनियम ऐसा स्ट्रक्चर्स डेवलप नहीं होते, क्योंकि यहाँ पे एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होता है। जो आपका ये थैलोफाइट्स है जहां पे एल्गी और फंगी पढ़ना है, यहाँ पे क्या होता है, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होता है। एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होना स्टार्ट होता है कहाँ से? ब्रायोफाइट से। ब्रायोफाइट्स में, टेरिडोफाइट्स में, जिम्नोफाइट्स में, इन सब में जो है कि एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है बाकी सारे में। अब हमको पढ़ना है आर्चिगोनिएट्स क्या होते हैं। आर्चिगोनिएट्स में उन सारे मेंबर को रखा गया है जिनमें आर्चिगोनिया का फॉर्मेशन होता है, आर्चिगोनियम का फॉर्मेशन होता है। हमारा जो एंजियोस्पर्म्स है, यहाँ पे फीमेल जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है उसे हम लोग कहते हैं ओवरी, मतलब कि उसको हम लोग गाइनोशियम कहते हैं, और उसके एक पार्ट को जहां पे रिप्रोडक्शन फर्टिलाइजेशन होता है उसे हम लोग कहते हैं ओवरी। तो एंजियोस्पर्म में क्या होता है, आर्चिगोनियम नहीं प्रेजेंट होता है, और कहाँ नहीं प्रेजेंट होता है, एल्गी में नहीं प्रेजेंट होता है। बाकी जो मेंबर है, जो ब्रायोफाइट्स है, टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म है, इनके पास क्या होते हैं, इनके पास प्रेजेंट होते हैं क्या, आर्चिगोनियम। और आर्चिगोनियम जिसके जिसके पास प्रेजेंट होता है वो कहलाता है आर्चिगोनियट्स। तो मतलब क्या समझ में आया कि हमारा पास, हमारे जो प्लांट का क्लासिफिकेशन है उसमें क्या है, एल्गी है, एल्गी के बाद हमारे पास क्या है, ब्रायो है, ठीक है, एल्गी के पास क्या है, ब्रायोफाइट्स है, शॉर्ट्स में लिखते हैं। उसके बाद टेरिडोफाइट्स है, टेरिडो है, टेरिडो के बाद क्या है, जिम्नो है, जिम्नो के बाद क्या है, एनजीओ है, ठीक है। यहाँ पे तो एम्ब्रियो बनता नहीं है, यहाँ पे एम्ब्रियो क्या होता है, नहीं बनता, यहाँ पे एम्ब्रियो नहीं बनता है। यहाँ पे जो है वो क्या बनता है, यहाँ पे जो है कि गाइनोशियम जैसा स्ट्रक्चर बनते हैं, गाइनोशियम जैसा स्ट्रक्चर बनते हैं। बाकी ये तीनों जो ग्रुप है, जो ब्रायोफाइट्स है, टेरिडोफाइट्स है, जो जिम्नोस्पर्म है, इन तीनों ग्रुप में जो फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है, फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है वो क्या होता है, आर्चिगोनियम होता है, गोनियम होता है। तो जिस जिस ग्रुप में archegonium as a female sex organ present होता है उस कंप्लीट ग्रुप को हम लोग कहते हैं आर्चिगोनिएट्स। आपको आपके B S C 2nd semester में ब्रायोफाइट्स भी पढ़ना है, टेरिडोफाइट्स भी पढ़ना है, जिम्नोस्पर्म भी पढ़ना है। तो इन तीनों ग्रुप्स का जो समूह होता है इनको एक साथ एक नाम दे दिया जाता है आर्चिगोनिएट्स, ठीक है। मतलब जैसे कि आपकी क्लास में बॉयज भी हैं गर्ल्स भी हैं, ठीक है, आपकी क्लास में बॉयज भी हैं गर्ल्स भी हैं, तो एक कॉमन नाम दे दिया जाता है कि आप जो है ये, ये वाला क्लास का ये वाला सेक्शन है। या फिर जैसे कह सकते हैं कि मान लो एक सेक्शन साइंस का सेक्शन एक ए है एक बी है, तो कॉमनली कह दिया जाता है कि ए बी जो है वो साइंस का सेक्शन है। उसी तरीके से ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म खुद में एक दूसरे से अलग अलग है, लेकिन तीनों में आर्चिगोनियम प्रेजेंट होता है, इसलिए इनको कहते हैं आर्चिगोनिएट्स। इतनी बात समझ में आ गई। अब जो जो कैरेक्टर्स ब्रायोफाइट्स के, टेरिडोफाइट्स के, जिम्नोस्पर्म के होंगे वही सारे कैरेक्टर तो आर्चिगोनिएट्स के भी होंगे। अरे जो कैरेक्टर्स, जो, अ, परफॉर्मेंस आपकी होगी वही तो आपके क्लासरूम मतलब कि आपके पूरे ग्रुप को रिप्रेजेंट करेगी। तो हमको यहाँ पे आर्चिगोनिएट्स का मतलब समझ में आ गया। अगर याद करना है तो कैसे याद करेंगे, आर्चिगोनिएट्स किससे स्टार्ट है, ए वर्ड से स्टार्ट है। Archegoniate किस वर्ड से स्टार्ट है, ए वर्ड से। और हमारे पास ए वर्ड से क्या स्टार्ट है, एल्गी और एनजीओ। तो सेम चीजों में क्या होता है, रिपल्सन होता है। तो एल्गी और एनजीओ के जो मेंबर्स होते हैं उनमें आर्चिगोनिएट्स नहीं पाए जाते, बाकी ब्रायो, टेरिडो और जिम्नो में जो है कि आपके जो है आर्चिगोनिएट्स प्रेजेंट होते हैं। वैसे मैं जनरल ट्रिक्स वगैरह नहीं बताती क्योंकि ट्रिक्स वगैरह एक टाइम के बाद भूल जाते हैं। अगर आपको कॉन्सेप्ट याद है तो आप कभी भी चीजों को नहीं भूलते हैं। बट ये कौन-, ये मेरे कॉलेज में मेरे टीचर्स ने मुझे बताया था, इसलिए मैंने आपको बता दिया कि एल्गी और एनजीओ ए से है, इसलिए इसमें आर्चिगोनिएट्स नहीं पाया जाएगा। और बाकी जो है ब्रायो, टेरिडो, जिम्नो, इसके पास ए नहीं है, इसलिए ये इसने ए ले लिया और इस-, इसको किस ग्रुप में रख दिया गया, आर्चिगोनिएट्स ग्रुप में रख दिया गया। तो ये तो हो गई बेसिक सी चीजें कि आर्चिगोनिएट्स क्या होते हैं। अब हम लोग डिस्कस करने वाले ब्रायोफाइट्स के थोड़ी सी इंट्रोडक्शन के बारे में कि ब्रायोफाइट्स क्या होते हैं। इस ये बहुत स्मॉल ग्रुप है, बहुत बड़ा ग्रुप नहीं है। इसमें 850 जनरा होते हैं और 24,000 जो है यहाँ पे स्पीसीज देखने को मिलते हैं। एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम इनको कहा जाता है, जो कि हमने देख लिया। उसके बाद फादर ऑफ ब्रायोलॉजी किसको कहा जाता है, हेडविक को जो है फादर ऑफ ब्रायोलॉजी कहा जाता है। और इंडियन फादर ऑफ ब्रायोलॉजी किसे कहा जाता है, शिवराम कश्यप। आपको शिवराम कश्यप के कंट्रीब्यूशन को लिखने के लिए आ सकता है एग्जाम में कि साइंटिस्ट शिवराम कश्यप कौन थे या फिर इनका कंट्रीब्यूशन क्या था बायोलॉजी में, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती हैं। नेक्स्ट में क्या है, चलिए अब इनके जो है कि कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। आर्चिगोनिएट्स क्या होता है हमने देख लिया, ब्रायोफाइट्स की जो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है उसके बारे में देखते हैं। तो इनकी बॉडी थैलॉइड होती है। अभी तक एल्गी भी थैलॉइड थी और ब्रायो भी थैलॉइड है। एल्गी भी क्या थी, एल्गी की बॉडी भी क्या थी, थैलॉइड थी, और यहाँ पे भी Thalloid Body ही देखने को मिलेगी। Thalloid Body आपको ब्रायो में भी देखने को मिलेगी। लेकिन ब्रायोफाइट्स क्या होते हैं ना, ब्रायोफाइट्स में जो उनका थैलस स्ट्रक्चर है, Bryophytes का जो थैलस स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा एडवांस्ड होता है, एडवांस होता है एज कंपेयर टू एल्गी। उसमें कुछ नए कैरेक्टर्स आपको देखने को मिलेंगे, एल्गी से कंपेयर में ब्रायोफाइट्स में कुछ नए कैरेक्टर आपको देखने को मिलेंगे। जैसे क्या कि जो ब्रायोफाइट्स होते हैं, मान लो इस तरीके से अगर कोई फोलियोज जो है कि ब्रायोफाइट्स है तो इसके नीचे आपको राइजॉइड्स लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे, लीफ लाइक ये स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। कम मतलब ट्रू रूट लीफ स्टेम तो नहीं होता है, क्योंकि तभी तो थैलॉइड कहा जाएगा, जिसमें ट्रू रूट स्टेम और लीफ नहीं पाया जाएगा उसको थैलॉइड कहते हैं। लेकिन इसमें ट्रू तो नहीं प्रेजेंट होता, but root like structure present होता है, जिसे हम लोग कहते हैं कि राइजॉइड्स है। तो राइजॉइड्स, अ, मतलब कि ये क्या करता है कि ये वाटर एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। किसी किसी ग्रुप में जो प्रिमिटिव आपके जो एल-, जो प्रिमिटिव आपके ब्रायोफाइट्स है उसमें ये जो होता है वो सिंगल सेल्ड होता है। लेकिन जैसे जैसे एडवांसमेंट होती जा रही है, जैसे हम लोग मॉसेस वगैरह में जाएंगे तो वहां पे देखने को क्या मिलेगा कि इसमें मल्टी सेलुलर और ब्रांच्ड, अ, जो है कि आपको राइजॉइड्स देखने को मिलते हैं। मैं आपको फिगर दिखाती हूँ, अ, राइजॉइड्स के बारे में। ये देखिए, ये, अ, जो है ब्रायोफाइट्स के फिगर्स हैं, ये वाला देखिए। यहाँ पे क्या है कि ये देखिए इसका थैलस स्ट्रक्चर है, इसके नीचे यहाँ पे आपको जो है राइजॉइड्स देखने को मिलेंगे। इसका देखिए डिफरेंशिएशन, अ, एल्गी से ज्यादा होता है, ट्रू रूट लीफ स्टेम तो नहीं पाया जाता, लेकिन इनका जो डिफरेंशिएशन होता है वो एल्गी के कंपेयर में इनके Thalloid Body का ज्यादा होता है। देखिए ये, अ, दो प्रकार की जो है कि ग्रुप्स होते हैं, एक जो होता है जिसमें लीफी स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा और एक ग्रुप जिसमें होगा जिसमें इस तरीके से आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा जो कि इरेक्ट होगा। अ, चलते हैं अपने स्लाइड पे। क्या दिया है, नो ट्रू, यहाँ पे रूट होना चाहिए था, root stem and leaf, true root stem और लीफ जैसे स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलते, रूट लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं जिसे हम लोग राइजॉइड कहते हैं। राइजॉइड यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट में क्या है, water necessary for fertilization. Water यहाँ पे क्या है, जरूरी है फर्टिलाइजेशन के लिए। वाटर क्यों है जरूरी फर्टिलाइजेशन के लिए? देखिए मैंने अभी आपको बताया कि ये कहाँ पे ग्रो करते हैं, इनका हैबिटेट जो होता है ना वो जो है कि हिली एरिया होता है, हिली एरिया होता है, या फिर डा-, सेडी प्लेसेस में ये ग्रो करते हैं। ये कहाँ ग्रो करते हैं? सेडी प्लेसेस में, जो रिवर्स होती है उनकी बैंक्स पे, मतलब उनके किनारों पे ये ग्रो करते हैं। तो ऐसी जगहों पे ये ग्रो करते हैं जहां पे पार्शियल सनलाइट प्रेजेंट होती है, क्योंकि ये ग्रीन कलर के होते हैं, फोटोसिंथेटिक होते हैं, तो इनको अपना भोजन बनाने के लिए सनलाइट तो चाहिए, लेकिन इनके रूट्स इतने डेवलप नहीं होते हैं कि ये इतना वाटर एब्जॉर्ब कर सके कि ये प्रॉपर वाटर इवेपोरेशन में लूज कर सके। तो ये उस एरिया में ग्रो करते हैं जहां पे थोड़ा सेडी सा इन्वायरमेंट होता है, मॉइस्चर का कंटेंट हाई होता है, ऐसी जगहों पे आपको इनका ग्रोथ देखने को मिलेगा। तो वाटर इनके फर्टिलाइजेशन के लिए नेसेसरी होता है, इसीलिए इनको प्लांट किंगडम का एम्फीबियन कहते हैं। जो कॉन्सेप्ट अभी मैंने आपको बताया कि इन्हें क्यों प्लांट किंगडम का एम्फीबियंस कहा जाता है, वही कॉन्सेप्ट आपको Water Necessary for Fertilization के लिए भी बताना है। देखिए कभी-कभी एग्जाम में पूछ देता है कि, अ, जो ब्रायोफाइट्स है वो एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम है, डिस्क्राइब करिए क्यों, मतलब इस, इस वर्ड को जो है प्रूफ करिए। कभी-कभी पूछ देते थे क्यों वाटर जो है इनके फर्टिलाइजेशन के लिए नेसेसरी है। तो ये क्यों नेसेसरी है, क्योंकि वाटर जो होता है ये इनका जो बाइफ्लैजिलेट जो इनका स्पर्म मतलब स्पर्म जैसा स्ट्रक्चर जो कि जिसे हम लोग एंथ्रीडिया कहते हैं, एंथ्रीडिया मतलब कि एंथ्रोजोइड्स से जो एंथ्रो, एंथ्रो, जो एंथ्रोजोइड्स बनते हैं वो जो है मूवमेंट के थ्रू जो है पहुंचते हैं कहाँ पे, फीमेल के पार्ट तक। तो वो वाटर के थ्रू ही पहुंचते हैं, अगर वाटर नहीं रहेगा तो उनका जो एक माध्यम जिसके थ्रू वो मूव कर रहे हैं वो नहीं हो पाएगा। जैसे हमारे प्लांट जो एंजियोस्पर्म्स हम पढ़ते हैं उसमें क्या देखते हैं कि इनके पास कोई भी मोटाइल स्ट्रक्चर नहीं होता, ये तो चाहे तो डायरेक्टली वाइंड विंड वगैरह या फिर किसी बायोटिक या किसी एबायोटिक फैक्टर द्वारा ये अपने जो है कि पार्ट अपने जो है फीमेल पार्ट तक पहुंचते हैं। लेकिन इनमें क्या होता है, इनके पास जो है मोटाइल, इनके पास इस तरीके से आपको ऐसा क्वाइल्ड स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, इस तरीके से यहाँ पे डबल फ्लैजिलेट आपको ये स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। तो इनका जो डबल स्ट्रक्चर, डबल जो इनके अंदर दो फ्लैजिला प्रेजेंट होता है, ये इनके मूवमेंट में स्विमिंग में हेल्प करता है। तो इसलिए इनको नेसेसरी होता है वाटर का फॉर their fertilisation. बात समझ में आ गई क्यों इनके फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर की नेसेसरी होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट में। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है Gametophytic And Sporophytic. अभी तक हमने एल्गी जब पढ़ा था अपने फर्स्ट सेमेस्टर में तो वहां पे भी हमने Gametophytic और स्पोरोफाइटिक जनरेशन के बारे में पढ़ा था। हमने एल्गी में जब पढ़ा था तो हमने क्या पढ़ा था, हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल और diplontic life cycle, haplodiplontic life cycle. Haplontic life cycle में क्या था कि कंप्लीट जो लाइफ साइकिल थी वो Gametophytic स्टेज में होती थी और उसका जो स्पोरोफाइटिक कंडीशन था वो सिर्फ जाइगोट था, ठीक है, ये हमने देखा था। जाइगोट में तुरंत मियोसिस हो जाता था और जो है कि फिर से हैप्लॉइड जनरेशन स्टार्ट हो जाती थी। हमने डिप्लॉइड में क्या देखा था कि डिप्लॉइड्स में क्या होते हैं कि कंप्लीट लाइफ साइकिल जो डिप्लॉइड होती है, जब गैमेट का फॉर्मेशन होता है तब वहां पे मियोसिस होती है, गैमेटिक मियोसिस उसे कहते हैं, और गैमेट में फिर मियोसिस होने के बाद वो फ्यूज करते हैं, जाइगोट का फॉर्मेशन करते हैं और फिर से लाइफ साइकिल जो है वो स्पोरोफाइटिक हो जाती है। अब हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कस करने वाले हैं ब्रायोफाइट्स के लाइफ साइकिल के बारे में। तो ब्रायोफाइट्स में क्या होता है कि इनकी जो मेन प्लांट बॉडी होती है वो क्या होती है, वो Gametophytic होती है। मेन प्लांट बॉडी क्या होती है, Gametophytic होती है। लेकिन इनका जो स्पोरोफाइट्स होता है वो भी जो है मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर होता है, मतलब कि थैलस जो है वो क्या है, Gametophytic है। जो इनका मेन थैलस है वो क्या है, Gametophytic है, गैमेटो, Gametophytic है। उसके बाद Gametophytic जो स्टेज है यहाँ पे क्या करेगा कि अगर मेल थैलस है तो वहां पे क्या बनेगा, एंथ्रीडियम बनेगा, और फीमेल थैलस है तो वहां पे आर्चिगोनियम बनेगा। अगर दोनों मतलब कि अगर मान लो कि वो मोनोसियस प्लांट है जिसमें सेम प्लांट में दोनों चीजें बनती हैं तो वो बनेगा, मतलब अलग-अलग चीज, अलग-अलग ब्रांचेस पे या फिर अलग-अलग थैलस में क्या बनेगा, एंथ्रीडियम बनेगा।
एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम का सिंथेसिस होगा, आर्चिगोनियम बनेगा, ठीक है। अब एंथ्रीडियम जो है वहां से क्या बनेगा, वहां से मेल गैमेट बनेगा, आर्चिगोनियम से फीमेल गैमेट बनेगा। अब ये मेल गैमेट जो है और जो फीमेल गैमेट है ये क्या करेंगे, फ्यूज करेंगे। इनके बाद क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। फर्टिलाइजेशन का जो रिजल्ट होगा वो क्या बनेगा, जाइगोट। यहाँ पे क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, इसका जो रिजल्ट होगा वो जाइगोट होगा। जाइगोट जो है वो स्पोरोफाइटिक का जो है फर्स्ट जनरेशन होता है। स्पोरोफाइटिक का क्या होता है, जाइगोट फर्स्ट जो है सेल होता है, मदर सेल कह सकते हैं। जैसे कि जाइगोट को कहा जाता है it's a mother cell of the sporophytic generation. अब ये जाइगोट जो है ये तुरंत मियोसिस में नहीं जाएगा, जैसा कि हमने एल्गी में पढ़ा था। अब ये जाइगोट क्या करेगा, मल्टीपल डिवीजन करेगा, पहले ट्रांसवर्स डिवीजन फिर हॉरिजॉन्टल डिवीजन, इस तरीके से एक मास ऑफ सेल बनाएगा, अपने चारों तरफ एक कवरिंग बनाएगा। वो कवरिंग जब बन जाती है तो उसके बाद क्या होता है कि जाइगोट जो है ये अपना ग्रोथ करेगा, मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बनाएगा। क्या बनाएगा, मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बनाएगा। मल्टी सेलुलर जो स्ट्रक्चर बनाता है आपका जो जाइगोट, ये जाइगोट जब मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बनाता है तो उसके बाद इसमें क्या बनते हैं, स्पोरोफाइट्स बनते हैं। क्या बनते हैं, मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर होता है। उसके बाद एक प्रॉपर डिफरेंशिएशन होता है सेल का, और यहाँ पे फूट, सीटा और कैप्सूल जैसे स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। क्या क्या बनता है, स्पोरोफाइट्स बनता है, स्पोरोफाइट बनता है। स्पोरोफाइट्स में क्या होता है, आपके फूट होता है, सीटा होता है और कैप्सूल होता है। फूट, सीटा एंड कैप्सूल, ये तीन प्रकार के सेल्स बनती है। जैसे जैसे डिफरेंस, जैसे जैसे एडवांसमेंट होती है, जैसे जैसे जो है कि डेवलपमेंट होती है, वैसे वैसे इनमें कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती रहती है। पहले सिर्फ कैप्सूल बनते हैं, जैसे रिक्सिया वगैरह के जो मेंबर है वहाँ पे सिर्फ कैप्सूल बनता है, वो बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर होता है। लेकिन जैसे जैसे आप फ्यूनेरिया तक पहुंचेंगे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जाएगी। तो ये हो गया स्पोरोफाइट्स के बारे में। अब स्पोरोफाइट्स में जो ये कैप्सूल्स होता है ना, कैप्सूल्स में कुछ सेल्स होती हैं जो कि स्पोर मदर सेल्स की तरह बिहेव करती हैं। स्पोर मदर सेल्स क्या करती हैं, यहाँ पे जो है जो कैप्सूल के अंदर जो स्पोर मदर सेल है, जो क्या है, स्पोर मदर सेल है, ये स्पोर मदर सेल क्या करेंगे कि ये स्पोर बनाएंगे। स्पोर मदर सेल्स क्या करेंगे, मियोसिस डिवीजन करेंगे। क्या करेंगे, मियोसिस डिवीजन करेंगे और स्पोर्स बनाएंगे, ठीक है। अब ये स्पोर जर्मिनेट करके क्या बनाएगा, गैमेटोफाइटिक बनाएगा। बात समझ में आई कि क्या हो रहा है? देखिए पहले स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था कि जो गैमेटोफाइटिक है उनकी पूरी लाइफ साइकिल गैमेटोफाइट मतलब कि सिंगल सेल मतलब कि हैप्लॉइड होती है, सिर्फ जाइगोट जो है डिप्लॉइड होता है। फिर उसके बाद हमने डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल अभी जो है कि यहाँ पे जो है हैप्लोडिप्लॉन्टिक मतलब एडवांसमेंट इस तरीके से हो रही है कि मेन प्लांट बॉडी जो है वो डिप्लॉइड की तरह धीरे धीरे मतलब कि बढ़ रही है, आगे बढ़ रही है डिप्लॉइड की तरह। यहाँ पे गैमेटोफाइटिक जो मेन जनरेशन है वो गैमेटोफाइटिक होती है। जो फोटोसिंथेटिक एरिया है या जो फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी होती है वो किसकी होती है, गैमेटोफाइटिक की होती है।
जो फोटोसिंथेटिक पार्ट होता है वो किसका होता है, वो गैमेटोफाइटिक होती है। गैमेट्स में अगर वो डायोसियस है तो अलग अलग प्लांट अलग अलग थैलस पे आपका एंथ्रीडियम आर्चिगोनियम बनेगा। एंथ्रीडियम से मेल गैमेट और आर्चिगोनियम से फीमेल गैमेट बनेगा। ये गैमेट जब फ्यूज करेंगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ से क्या स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक का जो जनरेशन है ये कहलाएगा तुम्हारा क्या, ये कहलाएगा स्पोरोफाइटिक, और ऊपर वाली जो जनरेशन है इसका कहलाएगी गैमेटोफाइटिक। जाइगोट बनेगा, जाइगोट फिर उसमें मल्टीपल डिवीजन होगा, बहुत सारे वो डिवीजन करेगा, अपने चारों तरफ एक कवरिंग बना लेगा। उसके बाद इसमें डिफरेंशिएशन होगा और फूट सीटा कैप्सूल जैसे स्पोरोफाइट्स बनेंगे। ये जो स्पोरोफाइट्स होता है ये गैमेटोफाइटिक के ऊपर डिपेंडेंट होता है, कहते हैं कि ये उसके ऊपर पैरासाइट है। जब आप प्रिमिटिव ग्रुप्स को पढ़ेंगे ब्रायोफाइट्स की ना, तो वहां पे बिल्कुल डिपेंडेंट होगा। फिर जैसे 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 आप एडवांसमेंट में जाते जाओगे वैसे वैसे आप देखोगे कि स्पोरोफाइट्स में कुछ जो है क्लोरोप्लास्ट जैसे स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है और वो भी फोटोसिंथेटिक बनता जा रहा है। मतलब स्टार्टिंग में वो कंप्लीटली डिपेंडेंट था, फिर इस तरीके से कैरेक्टर को बना रहा है कि वो थोड़ा थोड़ा अपना फोटोसिंथेसिस खुद से कर पाए। उसके बाद जो स्पोरोफाइट्स है उसमें तीन स्ट्रक्चर होते हैं, फूट, सीटा, कैप्सूल। सबसे नीचे जिससे वो अटैच होता है उसको फूट कहते हैं, उसके ऊपर वाला स्ट्रक्चर सीटा और उसके ऊपर वाला स्ट्रक्चर कैप्सूल कहलाता है। उसके बाद जो स्पोरोफाइट्स होते हैं इसके कैप्सूल के अंदर कुछ सेल्स होती हैं जो कि स्पोर मदर सेल की तरह बिहेव करती हैं और ये मियोसिस करके स्पोर्स बनाती हैं। Then these spores disperse होते हैं, ये स्पोर्स डिस्पर्सल के अलग अलग मैकेनिज्म होते हैं ब्रायोफाइट्स में और ये स्पोर्स डेवलप करके क्या बनाते हैं, गैमेटोफाइटिक स्टेज बनाते हैं। तो बात समझ आएगी, इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अगर आपको ये समझ में आएगा कि गैमेटोफाइटिक क्या होता है, स्पोरोफाइटिक क्या होता है, तो आप चीजों को बहुत आसानी से रिलेट कर पाएंगे। और सारे मेंबर जो भी हमको पढ़ना है, रिक्सिया, मार्केंसिया, एंथोसिरॉस, स्पेगनम, जो भी मेंबर हमको पढ़ना है वो आप आसानी से उनकी लाइफ साइकिल को समझ पाएंगे। तो वही चीज यहाँ पे दिया कि गैमेटोफाइटिक जो होता है वो लॉन्ग लिव्ड होता है और इंडिपेंडेंट होता है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस तो यही कर रहा है, खाना यही बना रहा है, इसके लिए इसे किसी और चीज पर डिपेंडेंट होने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो आपका स्पोरोफाइट्स है, जो आपका स्पोरोफाइट्स है वो डिपेंडेंट होता है, वो शॉर्ट लिव्ड होता है और गैमेटोफाइटिक के ऊपर डिपेंडेंट होता है। डिपेंडेंट क्यों होता है? क्योंकि इनके पास फोटोसिंथेसिस करने की क्षमता नहीं होती है। बात इतनी समझ में आ गई। नेक्स्ट में देखते हैं आगे क्या टॉपिक है। आगे दिया है primitive form of gametophyte prostate and advance group is erect. जो प्रिमिटिव ग्रुप्स हैं जैसे आपका रिक्सिया हो गया, मार्केंसिया हो गया, यहाँ पे आपको क्या देखेंगे, इस तरीके से लीफी थैलस देखने को मिलेंगे जो कि प्रोस्टेट रूप में रहते हैं। प्रोस्टेट फॉर्म में आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे, जैसे कि मैंने आपको कहाँ पे दिखाया था, जैसे मैंने आपको यहाँ पे दिखाया था, जो ये प्रिमिटिव फॉर्म है ब्रायोफाइट्स का। और एडवांस फॉर्म में क्या है कि आपको इस तरीके से जो है लीफी इरेक्ट स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे। ये फोटो थोड़ा सा ब्लर है, लेकिन वहां पे आपको एडवांस ग्रुप में क्या होगा, इरेक्ट चीजें देखने को मिलेंगी, जो कि जैसे फ्यूनेरिया वगैरह हो गया, जो मॉसेस वगैरह का ग्रुप है, वहां पे आपको इस तरीके से स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। लोअर ग्रुप में जो राइजॉइड्स होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं, जैसे रिक्सिया वगैरह में जो राइजॉइड्स होते हैं वो यूनिसेलुलर और अनब्रांच होते हैं। वैसे ही जैसे जैसे हम लोग एडवांस ग्रुप की तरफ बढ़ेंगे वहां पे जो राइजॉइड्स होते हैं, जो रूट लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, वो मल्टी सेलुलर होंगे और ब्रांच्ड होंगे। तो ये बात हो गई। नेक्स्ट में आपको क्या करना है कि इनकी जो प्लांट बॉडी है वो पैरेन्काइमेटस सेल्स की बनी होती है। प्लांट बॉडी क्या होती है, पैरेन्काइमेटस सेल्स की बनी होती है। और इनके अंदर क्या होता है, इनके अंदर नहीं प्रेजेंट होता है क्या, जाइलम और फ्लोएम।
देखिए जब हम लोग पढ़ते हैं एल्गी, फंगी और ब्रायो, टेरिडो, जिम्नोस और एनजीओ, तो एल्गी से थोड़ी सी एडवांसमेंट आपको कहाँ देखने को मिलेगी? ब्रायो में। ब्रायो से थोड़ी सी एडवांसमेंट आपको कहाँ देखने को मिलेगी? टेरिडो में। टेरिडो से ज्यादा एडवांसमेंट आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे? जिम्नो में। और जिम्नो से भी ज्यादा एडवांसमेंट आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे? एनजीओ में। एनजीओ में भी दो ग्रुप्स होते हैं, डाइकॉटिलेडन्स और मोनोकॉटिलेडन। डाइकॉटिलेडन्स कम मतलब कि डाइकॉटिलेडन प्रिमिटिव है और मोनोकॉटिलेडन्स क्या है? एडवांस फॉर्म है। एल्गी में क्या है कि यहाँ पे ना जाइलम है, ना फ्लोएम है, ना एम्ब्रियो है, ना क्या क्या नहीं है यहाँ पे, जाइलम फ्लोएम भी नहीं है। चलिए एम्ब्रियो लिखते हैं पहले, एम्ब्रियो, एक मिनट, यहाँ पे हम लोग लिखते हैं एम्ब्रियो, यहाँ पे हम लोग लिखते हैं जाइलम फ्लोएम, जाइलम फ्लोएम, यहाँ पे हम लोग लिखते हैं क्या? सीड हैबिट, और यहाँ पे हम लोग लिखते हैं फ्रूट या फिर सीड फ्रूट वॉल। तो देखिए जो हमारा एल्गी है यहाँ पे एम्ब्रियो एब्सेंट होता है, जो हमारा एल्गी है यहाँ पे क्या होता है? एम्ब्रियो एब्सेंट होता है। और किसमें किसमें? ब्रायो में एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है, टेरिडो में भी एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है, जिम्नो में भी और एनजीओ में भी, बाकी सारे में एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है, मतलब इसके अंदर एम्ब्रियो भी नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट में आते हैं जाइलम फ्लोएम के ऊपर बात करते हैं। तो एल्गी में जाइलम फ्लोएम एब्सेंट होता है, ब्रायो में भी जाइलम फ्लोएम एब्सेंट होता है, टेरिडो में जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट होता है, जिम्नो में भी जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट होता है और यहाँ पे भी जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट होता है। ब्रायो में शुरुआत होता है जाइलम फ्लोएम जैसे स्ट्रक्चर का बनना, कंडक्शन की प्रोसेस का इनिशिएशन देखने को मिलता है कहाँ पे? ब्रायोफाइट्स में। लेकिन यहाँ पे जाइलम और फ्लोएम जैसे कोई भी स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलते, इसलिए इनकी हाइट बहुत कम होती है, क्योंकि वाटर को उतने ऊपर तक ट्रांसफर करने के लिए कुछ तो चाहिए होता है, वो उनके पास नहीं होता, इसलिए इनकी साइज बहुत छोटी होती है। नेक्स्ट में देखते हैं सीड हैबिटेट। एल्गी में सीड नहीं बनता, ब्रायो में सीड नहीं बनता, टेरिडो में सीड नहीं बनता, जिम्नो में बनता है और एनजीओ में बनता है। टेरिडोफाइट्स में इनिशिएशन देखने को मिलता है किसका? सीड हैबिट का। सीड हैबिट जैसे चीजें यहाँ पे शुरुआती दिखती है कि किस तरीके सीड जैसा स्ट्रक्चर बनना स्टार्ट होते हैं। अब आपका क्या है? फ्रूट, जो आपका ओवरी वॉल या कह सकते हैं ओवरी वॉल जो है या फिर ओवरी का प्रेजेंट होता ना तो जिम्नो एल्गी में होता है, ना तो ब्रायो में होता है, ना तो टेरिडो में होता है, ना तो जिम्नो में होता है, सिर्फ एनजीओ में होता है। तो जिस तरीके से एडवांसमेंट बढ़ती जा रही है उस तरीके से एक ग्राफ है। तो इसी हिसाब से हमने क्लासिफिकेशन किया था। तो यहाँ पे देखिए ब्रायोफाइट्स के पास क्या प्रेजेंट है? एम्ब्रियो प्रेजेंट है। उसके बाद ना बेचारे के पास जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट है, ना सीड प्रेजेंट है, ना फ्रूट प्रेजेंट है। हमारी एल्गी के पास तो इसमें से कुछ भी नहीं प्रेजेंट है। जिस तरीके से एडवांसमेंट बढ़ती गई, एक एक नंबर ऑफ जो वो था एडवांस कैरेक्टर था वो बढ़ता गया सबके अंदर। तो ये था आपके बारे में एक बेसिक सा अंडरस्टैंडिंग। वही चीज यहाँ पे दी है कि इनके अंदर जाइलम फ्लोएम नहीं होता, इसीलिए इनको कहा जाता है ए ट्राइकोफाइटा।
इनको क्या नाम दिया गया है, ए ट्राइकोफाइटा, क्योंकि इनके पास क्या नहीं होता, ए मतलब एब्सेंट होता है क्या, ट्राइकोफाइटा मतलब ट्रैकिड्स लाइक लाइक स्ट्रक्चर, जो भी चीजें ट्रांसडक्शन में हेल्प करती हैं वो चीजें इनके पास एब्सेंट होती हैं। तो ये हो गया। नेक्स्ट में क्या है, इनका रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है, तो ये वेजिटेटिवली रिप्रोडक्शन करते हैं और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनके अंदर देखने को मिलता है। मेनली जो ब्रायोफाइट्स होते हैं इनके अंदर वेजिटेटिव और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की बहुत अलग अलग प्रकार है जो कि हम लोग एक कंप्लीट अलग वीडियो में देखेंगे, क्योंकि बारह तेरह प्रकार के वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इनके अंदर देखने को मिलते हैं। मेनली क्या होता है, ट्यूबर फॉर्मेशन होता है, कभी कभी ट्यूबर्स बन जाते हैं। एट, जो है डेथ और डिकेइंग मेथड होता है। देखिए क्या होता है ना कि जो ब्रायोफाइट्स होते हैं इनकी बॉडी जो है डाइकोटोमसली ब्रांचेस होती है। डाइकोटोमसली का मतलब यहाँ से इस तरीके से था, तो अब यहाँ से ब्रांचेस निकला, एक ब्रांच इधर एक ब्रांच इधर, अब यहाँ से एक ब्रांच इधर निकला, एक ब्रांच इधर निकला, यहाँ से एक ब्रांच इधर निकला, एक ब्रांच इधर निकला, यहाँ से एक ब्रांच इधर निकला, एक ब्रांच इधर, एक ब्रांच इधर, एक ब्रांच इधर, इस तरीके से डाइकोटोमसली ब्रांचेस होती हैं। तो अभी देखिए क्या है कि मान लीजिए किसी भी तरीके से यहाँ पे इस तरीके से ग्रोथ हो रही थी और इसके पुराने वाले पार्ट जो है वो पुराने हो रहे थे और वो जो है इरेज होते, मतलब कि खराब होते जाते हैं। तो यहाँ पे जब ऐसा होगा तो क्लास में क्या देखने को मिलेगा कि ये तो है, ये ऐसे हो जाएगा, ये जहां पे जुड़े थे वो स्ट्रक्चर जो है डेथ हो गई उनकी। तो अब यहाँ पे एक ये थैलस अलग हो गया, एक ये थैलस अलग हो गया। तो इस तरीके से डेथ एंड डिके मेथड से भी होता है, ट्यूबर फॉर्मेशन होता है, एडवेंटिशियस ब्रांचेस बनने लगती हैं, कभी कभी जो है यहाँ पे गैमा कप जैसे स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, मतलब कप लाइक स्ट्रक्चर बनते हैं, वहां से जो है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है। तो अलग अलग तरीके इसके बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का क्या है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो मैंने आपको लाइफ साइकिल बताई वहीं से आप लोग लिख सकते हैं कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है कि मेल ब्रांच पे जो है वो एंथ्रीडियम बनता है, फीमेल ब्रांच पे क्या बनता है, आर्चिगोनियम बनता है। एंथ्रीडियम से क्या बनता है, मेल सेक्स ऑर्गन, आर्चिगोनियम में क्या बनता है, female sex organ. Male gametes और फीमेल गैमेट्स का फॉर्मेशन होता है, फिर मेल गैमेट्स लिबरेट होता है, उसके बाद फीमेल जो गैमेट्स होता है वो जो है मेल गैमेट्स को अट्रैक्ट करने के लिए कुछ केमिकल रिलीज करता है, उससे मेल गैमेट जो है वो फीमेल की तरफ अट्रैक्ट होता है। वाटर के हेल्प से इनका जो फर्टिलाइजेशन होता है वाटर में ही मेल गैमेट स्विम करते हैं। उसके बाद जो इनका जो आपका इनका जो मेल जो इनका वो होता है फीमेल गैमेटोफाइट जो होता है, जो इनका आर्चिगोनियम होता है, उसके एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर होता है, इसके चारों तरफ स्टेराइल जैकेट्स प्रेजेंट होती है, प्रॉपर जो है वेंटर और neck canal present cells present होते हैं। जब फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है तो नेक कैनाल सेल और वेंटर कैनाल सेल के अंदर जो सेल्स होती हैं वो डिजनरेट हो जाती हैं और आपका जो है कि एंथ्रो जो आपका मेल गैमेट है वो फीमेल गैमेट से फ्यूज करके वहां पे जाइगोट बनाता है। जाइगोट बनाने के टाइम पे क्या होता है, जाइगोट जो है अपना साइज को इंक्रीज करता है और बार बार डिवीजन करता है, अपने चारों तरफ एक कवरिंग बना लेता है जो कि कैलिप्ट्रा की कवरिंग होती है। कैलिप्ट्रा क्या होता है, वो गैमेटोफाइटिक का ही एक पार्ट होता है। वेंटर जो होता है ना, यहाँ पे देखो इस तरीके से होता है, क्या होता है यहाँ पे मैं आपको इस फिगर दिखाती हूँ। ये देखिए ये फीमेल सेक्स ऑर्गन है, तो ये जो वेंटर वाला पार्ट है ना, वेंटर कैनाल सेल्स है, इसमें जो ये वेंटर वाला पार्ट है इसकी सेल्स क्या होती है, गैमेटोफाइटिक नेचर की होती है। तो वेंटर सेल्स जो होती है ये सेल्स जो आगे चल के मल्टीपल डिवीजन करके कैलिप्ट्रा बनाती हैं, जो कि जाइगोट के चारों तरफ एक कवरिंग बनाता है। तो जाइगोट तो स्पोरोफाइटिक है, मतलब टू एन है, तो जाइगोट से जो भी चीजें बनेंगी वो स्पोरोफाइटिक होंगी, लेकिन जो चीजें वेंटर से बनेंगी वो क्या होंगी, वो गैमेटोफाइटिक होंगी, मतलब वो हैप्लॉइड होंगी। तो इस तरीके से कंप्लीट स्पोरोफाइटिक के चारों तरफ जो कवरिंग होती है कैलिप्ट्रा की, वो क्या होती है, स्पोरोफाइटिक होती है। इसके बारे में हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं जब हम मेंबर पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तब अभी हम लोग सिर्फ जनरल कैरेक्टर्स के बारे में पढ़ रहे हैं। तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इस तरीके से होता है। सेक्सुअल में क्या हुआ कि जाइगोट बन गया, जाइगोट ने मल्टीपल डिवीजन किया, मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बनाया, फिर ये डिफरेंशिएशन करता है फूट, सीटा और कैप्सूल में। कैप्सूल के अंदर जो है फूट क्या करता है, ये एब्जॉर्ब करता है न्यूट्रिएंट को कहां से, गैमेटोफाइट से। फिर सीटा जो है ट्रांसडक्शन में हेल्प करता है कि फूट ने जो एब्जॉर्ब किया उसे कैप्सूल तक पहुंचाओ। कैप्सूल के अंदर क्या होता है, कैप्सूल के अंदर जो सेल्स होती हैं वो इस तरीके से मल्टीपल डिवीजन करती हैं। मल्टीपल डिवीजन करने के बाद कैप्सूल के अंदर जो सेल्स होती हैं, ये सेल्स क्या करती हैं, मियोसिस डिवीजन करती हैं। मियोसिस डिवीजन करके क्या करती हैं, ये गैमेटोफाइटिक स्पोर्स बनाती हैं। स्पोर्स जो होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं। हैप्लॉइड स्पोर्स फिर जर्मिनेट करके क्या बनाते हैं, हैप्लॉइड स्पोर्स जर्मिनेट करके क्या बनाते हैं, वो गैमेटोफाइटिक थैलस बनाते हैं। तो क्या पूरा स्टेप्स हो गया। स्टेप ये होगा कि एक अलग स्लाइड पे देखते हैं स्टेप्स क्या क्या हुए। स्टेप्स क्या क्या हुआ कि सबसे पहले हमारे पास क्या था, गैमेटोफाइटिक था, गैमेटोफाइटिक स्टेज था। गैमेटोफाइटिक स्टेज से क्या बना, गैमेट बना। गैमेट ने फ्यूज किया, क्या बनाया, जाइगोट बनाया, जो कि स्पोरोफाइटिक जनरेशन बना रही है, स्पोरोफाइटिक जनरेशन बना रही है। स्पोरोफाइटिक जनरेशन ने क्या किया, स्पोर्स बनाया, और इस स्पोर ने फिर आगे चल के क्या बनाया, गैमेटोफाइटिक बनाया था। ये कंप्लीट इनका लाइफ साइकिल होने वाला है, जिसकी वजह से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो एक एक करके देख लेते हैं हेडिंग कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है, डेथ एंड डीके मेथड से होता है, ट्यूबर्स और गैमा फॉर्मेशन की वजह से होता है, और भी बहुत अलग अलग तरीके के मेथड्स हैं, एडवेंटिशियस फॉर्मेशन होना, प्राइमरी प्रोटोनीमा, सेकेंडरी प्रोटोनीमा, इसके बारे में हम लोग एक अलग से वीडियो बना लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट में क्या है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या है, ये ऊगैमस टाइप का होता है, मतलब कि एक जो फीमेल सेक्स, जो फीमेल गैमेट होता है वो साइज में बड़ी होती है, और जो मेल गैमेट होता है वो साइज में छोटी होती है, वो मोस्ट एक्टिव होती है। फीमेल गैमेट नॉन मोटाइल होती है, जो मेल गैमेट होता है वो मोटाइल होता है। ये सारे जो कैरेक्टर्स थे उसे ऊगैमस, मतलब ऊगैमस तरीके का यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे जो सेक्स ऑर्गन होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं, और जो है कि एल्गी के कंपेयर में कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, मतलब एल्गी के कंपेयर में थोड़े एडवांस टाइप के यहाँ पे सेक्स ऑर्गन देखने को मिलते हैं। इनके चारों तरफ सबसे पहली बार स्टेराइल जैकेट का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हुआ था, मतलब सेक्स ऑर्गन के चारों तरफ क्या हुआ, एक स्टेराइल जैकेट का फॉर्मेशन हुआ, जो कि इनको जो एक प्रॉब्लम, जो भी मतलब एडवर्स कंडीशन से इनके सर्वाइवल में हेल्प करती थी। तो जो मेल मेल सेक्स ऑर्गन था उसको एंथ्रीडिया कहते हैं, तो जो फीमेल सेक्स ऑर्गन है उसको कहते थे आर्चिगोनियम। तो एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम का स्ट्रक्चर हम तब पढ़ेंगे जब हम लोग मेंबर पढ़ना स्टार्ट करेंगे, तब कि क्या एंथ्रीडियम का स्ट्रक्चर था, क्या आर्चिगोनियम का स्ट्रक्चर था। उसके बाद फर्टिलाइजेशन किसके हेल्प से होता है, वाटर के हेल्प से, जो कि हमने देख लिया किस तरीके से बाइफ्लैजिलेट जो मेल गैमेट्स होते हैं वो फीमेल तक पहुंचने के लिए वाटर को as a resource, as a medium का यूज करते हैं। उसके बाद जाइगोट क्या करता है, विदाउट रेस्टिंग, जैसे ही जाइगोट फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है वो रेस्टिंग स्टेज में नहीं जाता है, वो उसी तरीके से डिवाइड करना स्टार्ट कर देता है और मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन करता है, जिसके अंदर फूट, सीटा और कैप्सूल जैसा स्ट्रक्चर देखने को आपको मिलते हैं, जो कि स्पोरोफाइटिक के कैरेक्टर्स हैं। स्पोरोफाइटिक क्या होता है, ये डिपेंडेंट होता है on the gametophytic, complete capsule diploid in nature, जो आपका कैप्सूल होता है वो डिप्लॉइड होता है इन नेचर में, बट जो स्पोर्स मदर सेल्स होती हैं वो क्या करती हैं, मियोसिस डिवीजन करती हैं और अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन हो जाता है, और यहाँ से हैप्लॉइड आपको स्पोर्स सेल्स का फॉर्मेशन होता है।
जो स्पोर्स होते हैं वो नॉन मोटाइल होते हैं, उनके पास मोटाइल के लिए कोई भी ऑर्गन नहीं होते, और इनका इनका जो डिस्पर्सल है, जो अलग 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 स्थान पर जो पहुंचना होता है वो अलग अलग मेंबर में अलग अलग, कहीं पे जीन मतलब कहीं पे जो है कि गन मैकेनिज्म होता है, तो कहीं पे वाटर के थ्रू डिस्पर्सन होता है, कहीं पे पेरिस्टोम टीथ जैसा स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। तो वो सारी चीजें आपको आगे पढ़नी होगी। तो अलग अलग तरीके से यहाँ से स्पोर का डिस्पर्सल होता है। फिर क्या दिया है कि कुछ स्टक, कुछ जो ग्रुप्स होते हैं वहां पे जो मॉसेस होते हैं, मेनली जो एडवांस ग्रुप होते हैं, वहां पे स्पोर जर्मिनेट करके क्या बनाते हैं, प्रोटोनीमा लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। मतलब कि जो स्पोर्स था हमारा वो तुरंत कहीं जो प्रिमिटिव ग्रुप था वहां पे तुरंत जर्मिनेट होकर क्या बना रहा है, गैमेटोफाइट बना रहा है, गैमेटोफाइट बना रहा है कुछ ग्रुप में तुरंत जर्मिनेशन के द्वारा जाइगोट। लेकिन कुछ ग्रुप में क्या होता है कि जाइगोट क्या करता है, जर्मिनेट करता है और एक मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बनाता है जिसे हम लोग कहते हैं प्रोटोनीमा, प्रोटोनीमा। और ये प्रोटोनीमा फिर जनरेट जर्मिनेट करके या फिर एडवांस में ठोकने के बाद क्या बनाता है, गैमेटोफाइटिक बनाता है, गैमेटोफाइट बनाता है। तो ये गैमेटोफाइट बनाता है। तो ये हो गया प्रॉपर आपका लाइफ साइकिल और इसके बारे में कुछ जनरल से कैरेक्टर्स। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं अडेप्टेशन किस तरीके से होता है लैंड हैबिटेट का, मतलब कि क्या क्या चेंजेस किए ब्रायोफाइट्स ने अपने अंदर ताकि वो लैंड पे भी रह सके, लैंड पे भी रहने लगा, वो एम्फीबियंस कहलाने लगा, तो उसने उसके लिए क्या क्या एडेप्टेशन अपने अंदर किए, तो वो सारी चीजें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। I hope कि आपको जनरल इंट्रोडक्शन समझ में आया होगा। सिर्फ बेसिक चीजें हमने यहाँ पे बताई थी जो कि ओवरऑल जो चैप्टर है उससे रिलेटेड है। हैबिटेट यहाँ इनका कहाँ होता है, डैम सॉइल, सीडी पार्शियल, जहाँ सनलाइट आती है, जहाँ वाटर मॉइस्चर ज़्यादा होता है, ऐसे जगहों पे ये रहते हैं। क्या इनका लाइफ साइकिल होता है, गैमेटोफाइटिक क्या होता है, स्पोरोफाइटिक क्या होता है, एडवांस ग्रुप में क्या कैरेक्टर होते हैं और प्रिमिटिव ग्रुप में क्या कैरेक्टर होते हैं। मैंने अपने हिसाब से सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस कर ली हैं। सिर्फ हम लोगों को यहाँ पे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का जो पूरा पार्ट था उसको अलग से डिस्कस करना है, और दूसरी बात एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम ये सारी चीज़ों का जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर था वो हम तब पढ़ेंगे जब हम लोग मेंबर पढ़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with the land adaptation of the bryophytes. All the very best.